अज हम से करेंगे कि प्री ड напोर्ट लेवल की आलामते क्या हैं और किस तरह से हम इनको जानकर और समझ कर खुद को डिश्ड होने से बजा सकते हैं तो सबसे पहले हम यह समझते हैं कि प्री डिश्क तरे खुरल का है मस्वें तो तो अगर HbA1C 5.7 to 6.4 के दरिम्यान और शुगर लेवल 100 to 125 mg पर डियल के अंदर आती है तो आप इसका मतलब है कि अप प्री डियाप टेक हैं लेकिन अगर आपकी शुगर लेवल 126 से जाधा आते हैं और HbA1C 6.5 या उस से जाधा आती है तो इसका मतलब है कि आप डियाप पर डियल तक ही जो है वो शुगर उसको मेंटेन और कंपसेट कर पाता है तो फिर जब हम 31 टीस्पून शुगर लेते हैं तो किस तरह हमारा ब्लड शुगर लेवल मेंटेन रहता है और वो बहुत जाएंक्रीस क्यों नहीं होता क्योंकि हम पैंक्रियास जो है एक हॉर्मोन स सो ख़िए रहे हैं और जिसताना की फिजिछी ऑंक्रै या पिश्ट बहुत है लेते रहें तो फिर जो है वह मारा बॉडिदी उसको कंपसरेट करने के लिए पाल चुगर ऑडिदी के लिए शुगर उन्वर्मोण ॥ाइर हो कोई भी चीज हाई लेवल पे लेंगे तो वो बॉड़ी के लिए अच्छी नहीं होगी तो चाहे वो शुगर हो या इंसुलीन हो तो जब जा सा बॉड़ी इंसुलीन प्रोडूस करी होती है तो इसमें जो है वो इंसुलीन रिस्टमस आयाता है फिर इसको कंपसेट करने के ल लेवल तो जो है वो आपको मैंटेन करने पड़ते हैं तो यह बैरेंस का जो सिंसला जो है वो दस से पंदरा साल जो हो चल रहा होता है लेकिन उसके बाद जो है पैंक्रियास जो है वो एक्जॉस आते है और वो इंसुलीन जो है लेवल उस तरह से नहीं बना रहे होते है इ प्रिट्री ड्याप्टिक स्टेज के अलामते हैं फ्रिक्वेंट उरिनेशन यानि के जासा पशाब आना हंगर जासा बुक लगना थ्रस होती है जासा प्यास लगना फटी थोड़ी बस सीडियां चलने के बाद थक जाते हैं लो लेक पेन होता है आपको वदन का कम होना शुर ट्रिंक्स लेने की आपकी शूगर लेवल जोहाँ व कि अगर एसफी इसलामत है तो वारेणी शुगर टेश करना चाहिए बबस आते ही हैं और फैनी डॉक्टर से जो है वो रुजू करना चाहिए और अपनी डाइट को सुदाना चाहिए अगर आप अपनी डाइट में कार्वाइड लेवल कट करेंगे और इंट्मेटन फास्टिंग भी तैकीश से पास चला है कि आज कल जो है बहुत ही असर अंदाज करता है शुगर लेवल को मेंटेन करन तो हम भूँ टायम तक डाइप्टिक स्टेज को रोक सकते हैं और प्रिवेंट भी कर सकते हैं शुगर बहुत ही डेंजर्स है हमारे लाइफ में आरी बॉड़ी के लिए ना सरफ वह हो इंफ्लेमेशन करता है और बहुत सारे और्गन्स को जो है वह अफट कर रहा होता है औ तो गाइस प्लीज जो है वो अगर इस लेवल या ऐसी अलामते आने के बाद अपने डॉक्टर से जरूर रुजू करें थैंक यू